Hello friends, welcome to easy notes for you channel. आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज जो 24 सितंबर को फ़र्स्ट शिफ्ट हुई थी उसका आंसर की हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। 16 क्वेश्चंस हैं जो सुबह के पेपर में आए थे, तो इसलिए फ्रेंड्स पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आगे जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं उसमें वो हेल्प करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Which satellite channel launched by IGNOU, ये क्वेश्चन पूछा गया था Shift 1 में, यानी आज 24 सितंबर को फ़र्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन आया था। तो इसका सही आंसर क्या है? एकलव्य। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, full form of C D ROM. C D ROM का फुल फॉर्म पूछा गया था, compact disc read only memory. अगर आपने ये आंसर टिक किया है तो ये आपका आंसर सही होगा। तो इसी तरीके का नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए जो पूछा गया था, in act 2000 which section related to punishment for cyber terrorism. तो इसका करेक्ट आंसर है 66F, यानी अगर आपने सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स एफ पर करेक्ट इसमें निशान किया है तो ये आपका सही आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पूरे 16 क्वेश्चन हमने आपको इस वीडियो में बताए हैं जो सुबह पूछे गए थे। New name of ministry of HRD, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी का नया नाम क्या है? तो सही आंसर क्या है? शिक्षा मंत्रालय, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। फ्रेंड्स, इसी के साथ एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन और इन्फॉर्मेशन हम आप, आपको मिल सके। M R A M is a type of memory, किस टाइप की मेमोरी है एम आर ए एम? तो मैग्नेटिक रैम क्या है? Non volatile memory. Correct answer non volatile memory. Next question देख लेते हैं, which research has post positive approach. देखिए इसका हमें ऑप्शन नहीं पता है, लेकिन जहाँ तक इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो होगा पोस्ट पॉजिटिविज्म। ठीक है, which, which research has post positive approach. Research और टीचिंग एप्टीट्यूड के बहुत क्वेश्चन, यानी 7 से 8 क्वेश्चन पूछे गए थे, इसलिए रिसर्च और, अ, रिसर्च एप्टीट्यूड और, अ, टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस अच्छे से तैयार कर लीजिए। ये भी क्वेश्चन आया था लेकिन इसका करेक्ट आंसर हमें अभी पता नहीं है, हम आपको बाद में कंफर्म कर देंगे। Which gas has a highest natural source, क्योंकि क्वेश्चन हमें लग रहा है थोड़ा सा हमें गलत पता चला है, लेकिन चल चलिए कोई बात नहीं, बाद में चेक करते हैं। यहाँ पर भी देखिए ये क्वेश्चन दिया गया है, ये हमें करेक्ट नहीं है, लेकिन इसका आंसर हम आपको बाद में प्रोवाइड कर देंगे। तो ये दो क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है। नेक्स्ट है, who appointed as the brand ambassador of the W W E India for the environment education programme. तो इसका क्या सही आंसर है? विश्वनाथन आनंद। अगर आपने विश्वनाथन आनंद को टिक किया है तो आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
सीरीज़ का था two ten thirty sixty eight और इसके बाद में क्या आएगा, तो इसके बाद में जो आएगा वो है वन थर्टी। अगर आपने वन थर्टी पर टिक किया है तो आपका आंसर सही होगा। इस तरीके देखिए सीरीज़ के क्वेश्चन आए हैं, एनवायरनमेंट के सिर्फ दो क्वेश्चन ही आए हैं आज की सुबह की शिफ्ट में, और जो इवनिंग शिफ्ट है उसका भी आंसर हम आपको आंसर की बहुत जल्द प्रोवाइड कर देंगे। How many channel in Swayam Prabha, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था स्वयं प्रभा यानी डिजिटल इनिशिएटिव से, तो इसका करेक्ट आंसर है थर्टी फोर। डिजिटल इनिशिएटिव से क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो उसको आप चाहें तो हम अपना वीडियो अटैच कर देंगे, आप पूरा इन्फॉर्मेशन उसमें देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who was the founder of Nalanda university. Higher education से रिलेटेड भी आता है, तो इसका सही आंसर है कुमार गुप्ता वन। यानी अगर आपने इस पर टिक किया है कुमार गुप्त वन पे तो आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which state has approve the ground water act 2020 to improve ground water level. तो इसका सही आंसर क्या है, उत्तर प्रदेश। यानी किसने ग्राउंड वाटर के एक्ट बनाया है, ठीक है, ग्राउंड वाटर लेवल को सही करने के लिए अप्रूव किया है कौन से स्टेट ने, तो वो है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the study of role of time in communication is known as. यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए थे, लेकिन जो सही आंसर है वो हम आपको बता रहे हैं क्रोनेमिक्स। क्रोमिन क्रोनेमिक्स इसका करेक्ट आंसर है। The study of role of time in communication is known as chronemics. तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है हमारा तो तुरंत कर लीजिए, जिससे आपको सारी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। नेक्स्ट है सीरीज़ सिक्स फोर्टीन थर्टी सिक्स नाइन्टी एट और इसके बाद में क्या आएगा, तो आंसर इसका जो करेक्ट है वो टू सेवेंटी सिक्स, यानी अगर आपने टू सेवेंटी सिक्स पर टिक किया है तो आपका आंसर सही होगा। जो आज मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर आया था वो मॉडरेट लेवल का था, यानी ना ज़्यादा इजी था और ना ज़्यादा टफ था, मीडियम लेवल का था। एक क्वेश्चन ये भी था the rate of simple interest से रिलेटेड, और इसका करेक्ट आंसर है सिक्स पर सिक्स परसेंट पर एनम। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के साथ ही वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.